हेलो दोस्तों, cook with shilpa में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे महाराष्ट्र की एक स्पेशल रेसिपी जो बहुत टेस्टी बनती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे जिसमें हमें डालना है आधा चम्मच तेल। ये कोल्ड प्रेस ऑयल है, आप अपना रेगुलर ले सकते हैं। जिसमें हमें डालना है आधा चम्मच जीरा, साथ ही डालेंगे आधा चम्मच राई। इसे थोड़ा सा हमें चटकने देना है। फिर उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच लहसुन जिसे मैंने पीस कर लिया है। इसे अच्छे से भूनना है। फिर डालेंगे दो हरी मिर्च जिसे मैंने कूट कर रखा था बारीक, तो वो भी हम इसमें डालेंगे, यानी एक चम्मच। मिक्स करेंगे अच्छे से। हल्का सा इसे भूनने के बाद हमें इसमें डालना है दो कटोरी पानी। कोई भी कटोरी लीजिए, उसे आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने दो कटोरी पानी इसमें डाल दिया है। अब डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही डालेंगे आधा चम्मच सेंधा नमक यानी रॉक साल्ट। आप अपना रेगुलर नमक भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ ही डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे उबलने तक वेट करेंगे। तब तक हमें एक प्लेट में लेना है बेसन। ये देखिए, छान कर लीजिए छलनी से। फिर उसके बाद हमें इसमें बेसन डालना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। गैस की फ्लेम लो रखिए और थोड़ा-थोड़ा बेसन डालते हुए इसे इस तरह से मिक्स करते जाइए। शुरुआत में आपको लगेगा गुठलियाँ बन रही है, लेकिन आप कंटिन्यूसली मिक्स करते जाएंगे तो एक भी गुठली इसमें नहीं रहेगी, वो पूरी तरह से अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। ये देखिए, कंटिन्यूसली मिक्स करते हुए आप देख सकते हैं वीडियो में ये कितनी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। और हमें ये गाढ़ा बनाना है, पतला बिल्कुल नहीं बनाना है। इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, ये देखिए। अब हमें इसे ढककर रखना है दो से चार मिनट के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए मैंने ढककर रखा था, फिर गैस बंद करके फिर दो से तीन मिनट के लिए वैसे ही ढककर रखा था। तो इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं यहाँ पर कैसा है, बिल्कुल परफेक्ट है। चलिए अब इससे वड़ी बनाते हैं। तो उसके लिए एक पोली पाट लीजिए जिस पर एक सॉफ्ट कॉटन लीजिए जिसे पानी से भिगो कर लीजिए। जो वड़ी का मिश्रण हमने बनाया है वो हमें पोली पाट पर इस तरह से डालना है। थोड़ा सा उसी चम्मच से हम इसे फैलाएंगे इस तरह से, क्योंकि ये बहुत गर्म है। और फिर थोड़ा सा फैलाने के बाद हम ये चम्मच रखेंगे कढ़ाई में और फिर हाथ पर लगाएंगे थोड़ा सा पानी और हाथ से हमें इसे अब थापना है। थोड़ा सा थापिए, फिर से हाथ को थोड़ा सा पानी लगा लीजिए, फिर से थापिए। इस तरह से आपको इसे बड़ा थापना है। आप कितनी जाड़ी या पतली वड़िया बनाना चाहते हैं उस हिसाब से इसे थाप सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे किस तरह का थापा है। ये थाप कर तैयार है। ये देखिए इसका टेक्सचर।
बिल्कुल परफेक्ट, ये रेडी है। अब हमें इसे दोनों साइड से कॉटन को इसे उठाना है। ये देखिए, दोनों साइड से इसे उठाइए आराम से और एक प्लेट में हमें इसे डालना है। ये देखिए इस तरह से, और हल्के हाथों से हमें ये कॉटन निकाल लेना है साइड में। बहुत जल्दबाजी नहीं करनी है, आराम से निकालना है। फिर उसके बाद थोड़ा सा उसे ठंडा होने देंगे और फिर इसके वड़िया कट करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले आप जितनी भी बड़ी या छोटी बनाना चाहते हैं, स्क्वायर शेप में बनाना चाहते हैं या फिर कोई और शेप में बनाना चाहते हैं, जैसे भी आपको पसंद हो आप उसे बना सकते हैं। तो इस तरह से चम्मच अगर आपके पास है तो आप वो लीजिए या फिर आप चाकू से भी इसे कट कर सकते हैं। तो आराम से हल्के हाथों से इसे इस तरह से पकड़ते हुए आपको कट करना है। ये देखिए, इसी तरह से सारी वड़िया यहाँ पर कट करके लेनी है। ये बहुत टेस्टी बनती है। ये वड़िया जो है ऐसे ही खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। इसकी सब्जी भी बनती है और ये इस तरह से ऐसे ही खाई भी जाती है। ये बहुत टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर मैंने सारी वड़िया जो है इस तरह के शेप में काट कर ले ली है, आप देख सकते हैं। चलिए मैं इसे आपको हाथ पर लेकर दिखाती हूँ। ये देखिए, ये कितनी आसानी से निकल रही है, प्लेट को बिल्कुल नहीं चिपकी है। ये देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है वड़ी को, बिल्कुल परफेक्ट वड़िया बनकर यहाँ पर तैयार है। तो चलिए ये सारी वड़िया एक प्लेट में निकाल लेते हैं और आप देख सकते हैं ये कितनी जाड़ी या पतली है, कैसी है। बहुत ही परफेक्ट वड़िया बनकर यहाँ पर तैयार है। ये ऐसे ही खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, तो ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। चलिए इसे रखते हैं साइड में और अब कढ़ाई फिर से गैस पर रखेंगे, जिसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। और जैसे ही तेल गर्म होता है हमें तेल में डालना है आधा चम्मच राई। राई को थोड़ा सा चटकने देंगे, फिर उसके बाद हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा और फिर उसके बाद हमें इसमें डालना है अदरक और लहसुन की पेस्ट, जो एक चम्मच ली है यहाँ पर। इसे अच्छे से भूनेंगे। इसका कलर बदलने के बाद हमें इसमें डालना है तीन चम्मच सूखा नारियल, जिसे मैंने पीस कर लिया है, और अब इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। इसका भी कलर बदलने तक हम इसे भूनेंगे। गैस की फ्लेम लो रखकर ही हमें इसे भूनना है। ये देखिए इसका कलर भी बदल गया है, ये भूनकर तैयार है। अब हमें इसमें डालना है थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और फिर से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए धनिया डालने के बाद आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कैसा हुआ है। ये भी भूनकर अच्छे से तैयार है। अब हमें इसमें डालने हैं मसाले। गैस की फ्लेम लो ही रखिए और अब डालिए इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, साथ ही डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। ये भी मिक्स करेंगे अच्छे से।
ये देखिए, ये भी मिक्स हो गया है अच्छे से। अब हमें इसमें डालना है पानी। तो गरम किया हुआ पानी डालिए और जो कढ़ाई हमने जिसमें वड़ी का मिश्रण बनाया था उसी कढ़ाई में पानी गरम किया था, उस वजह से पानी का कलर आप देख सकते हैं कैसा है। और अब इसमें डालेंगे एक चम्मच ब्लैक मिर्च पाउडर, यानी कि जो मिर्च होती है उसे भूनकर बनाया जाता है ब्लैक मिर्च पाउडर, तो वो यहाँ पर मैंने डाला है एक चम्मच। और साथ ही डाला है स्वादानुसार सेंधा नमक यानी रॉक साल्ट। और अब इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही उबलने देंगे लो फ्लेम पर ढककर। फिर उसके बाद आप देख सकते हैं ये बनकर यहाँ पर तैयार है। अब हमें इसमें डालनी है वड़ी, तो एक एक करके वड़ियाँ हम इसमें डालेंगे इस तरह से। और फिर ये सब्जी बनकर तैयार है, जिसे आप चपाती के साथ, रोटी के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनती है, आप इस तरह से ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.